लोकसभा चुनाव 2024 के नतीजे अब सबके सामने हैं। जिस तरह से इंडिया गठबंधन ने प्रदर्शन किया, जिस तरह से सीटें आई हैं, उसे देखकर बीजेपी सहित तमाम राजनीतिक विश्लेषक भी भौचक्के हैं। जिस तरह से उत्तर प्रदेश में इंडिया गठबंधन, समाजवादी पार्टी और कांग्रेस ने मिलकर अप्रत्याशित प्रदर्शन किया है, वो बीजेपी के लिए सबसे ज्यादा नुकसान पहुंचाने वाला साबित हुआ। इस बार उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी ने सैंतीस जबकि कांग्रेस ने छह सीटें जीती हैं। UP में इंडिया गठबंधन ने तैंतालीस सीटों पर जीत हासिल की है, जबकि इस बार एनडीए कुल छत्तीस सीटें ही जीत सका। गौर करने वाली बात यह है कि इस बार कांग्रेस ने उत्तर प्रदेश में शानदार परफॉर्मेंस की, जिसका पूरा का पूरा क्रेडिट पार्टी के पूर्व मुखिया Rahul Gandhi को दिया जा रहा है। इस बार Rahul Gandhi ने अमेठी की जगह रायबरेली सीट से चुनाव लड़ा और जीत हासिल की। Rahul Gandhi को लेकर एक चौंकाने वाली बात यह भी सामने आई है, जो कई सर्वे में भी सामने आई है, कि उन्होंने इस बार उत्तर प्रदेश में मोदी मैजिक के जलवे को फीका कर दिया। और ये सर्वे जो सामने आया है वो csds का सर्वे है। द हिंदू अखबार ने csds के सर्वे के आंकड़ों से बताया है कि उत्तर प्रदेश में कांग्रेस नेता Rahul Gandhi का क्रेज बढ़ा है, प्रधानमंत्री का क्रेज कम हुआ है। ये साफ है कि प्रधानमंत्री ने वाराणसी सीट से एक बार फिर दावेदारी की, चुनाव लड़ा, लेकिन इस बार उनका मार्जिन पिछले चुनावों के मुकाबले बेहद ज्यादा कम हो गया। प्रधानमंत्री जहां कई लाख, तीन लाख से ज्यादा वोटों से जीतते आ रहे थे, वहीं उनके जीत का मार्जिन एक से डेढ़ लाख के बीच में ही रह गया। प्रधानमंत्री का घटता हुआ क्रेज और Rahul Gandhi का बढ़ता हुआ क्रेज उत्तर प्रदेश के मतदाताओं पर असर करता हुआ दिखा और इसका नतीजा यह हुआ कि सीटें इंडिया गठबंधन की बढ़ी। csds survey के मुताबिक छत्तीस फीसद लोग Rahul Gandhi को प्रधानमंत्री के रूप में देखना चाहते थे, जबकि केवल बत्तीस फीसद लोगों ने Narendra modi को प्रधानमंत्री के तौर पर पसंद किया। ये एक बहुत बड़ा डिफरेंस है जो आने वाले वक्त में देश की सियासत पर असर डालेगा। इस लोकसभा चुनाव के बाद कई राज्यों में विधानसभा चुनाव होने जा रहे हैं और फिर उत्तर प्रदेश, यहाँ सियासत हर पल नजर आएगी, वहां पर अभी से ही विपक्ष विधानसभा चुनाव की तैयारियों में जुट गया है। एक बात तो साफ है, यह आंकड़ा कांग्रेस और इंडिया गठबंधन के कैंप में रोमांच पैदा करेगा, लेकिन दूसरी तरफ भाजपा के लिए बेहद चिंताजनक है। csds ने यह सर्वे लोकसभा चुनाव के बाद किया था। अब ऐसे में Rahul Gandhi अगर नेता विपक्ष के पद को स्वीकार करते हैं तो फिर इस देश के भीतर एक नए तरीके की सियासत देखने को मिलेगी। Rahul Gandhi के अटैक करने का तरीका, उनके उठाए गए मुद्दे, उन मुद्दों का असर और Rahul Gandhi की तरफ से की गई बातें, जिसमें वो एक तरह से भविष्यवाणी के तौर पर कुछ चीज़ों को कहते हैं कि सरकार को ऐसा करना ही होगा, सरकार को ये बिल वापस लेना ही होगा, ये तमाम चीज़ें जब सही साबित होती हैं और Rahul Gandhi के उठाए गए इश्यूज का असर आम लोगों की जिंदगी पे पड़ता है, तब ये सवाल वाजिब हो जाता है कि इस देश के भीतर उत्तर प्रदेश जैसे राज्य में अगर प्रधानमंत्री मोदी से ज़्यादा लोग Rahul gandhi को प्रधानमंत्री पद के उम्मीदवार के तौर पर पसंद करने लगे तो समझिए कि प्रधानमंत्री का 10 साल के शासन के बाद उनका ऑरा, उनका जादू, मोदी मैजिक ढलने लगा है और Rahul gandhi अपने राजनीतिक सफर में और मैच्योर और परिपक्व होते हुए अपनी विचारधारा, अपनी आइडियोलॉजी, अपने मुद्दों के सहारे लोगों के जहन में एक जगह बना चुके हैं, जहां एक बहुत बड़ा तबका सोशल मीडिया पर Rahul gandhi और गांधी परिवार की इमेज को खोखला करने में लगा हुआ था। लेकिन ये नतीजे ये साफ तौर पर बताते हैं कि Rahul gandhi जिस मुद्दे पर डटे उस मुद्दे को आखिर तक लेकर गए। Rahul gandhi ने जिन जिन मुद्दों को उठाया उसको अंतिम दहलीज तक पहुंचाया, जिसका असर यह हुआ है कि आम लोगों की समझ में ये चीज़ें आने लगी हैं कि Rahul gandhi के उठाए गए मुद्दों से आम जिंदगी पर क्या असर पड़ा, पड़ता है और साथ ही प्रधानमंत्री मोदी के राष्ट्र के नाम संदेश वाले भाव से प्रधानमंत्री जनसंपर्क के जरिए जिस तरह की बातें करते हैं, जिन बातों को उठाते हैं, उसमें बहस से लेकर मंगलसूत्र का अगर जिक्र आता है तो आम जनता वहां डिस्कनेक्ट हो जाती है। यानी कांग्रेस के लिए इन चुनावों से एक बड़ी एक खुशी की बात यह हो सकती है कि Rahul gandhi की इमेज में बहुत बड़ा परिवर्तन है। कांग्रेस के लिए एक बहुत अच्छी खबर है कि प्रधानमंत्री मोदी से ज़्यादा लोग Rahul gandhi को पसंद कर रहे हैं प्रधानमंत्री के तौर पर।